NayneswarMali Vinchur Nashik, इन्होंने सवाल पूछा है कि हमें रात को जो सपने आते हैं वो हमें याद क्यों नहीं रहते, क्यों हम भूल जाते हैं? भाई ये बहुत अच्छी बात है आप सपने भूल जाते हो, नहीं तो हमारा जीना दूभर हो जाता। हमें सपने कोई एक दो नहीं पड़ते ना, रात भर में कितने सपने पड़ते हैं? हर डेढ़ घंटे के बाद में 10 मिनट से लेकर तो 90 मिनट तक सपने पड़ते हैं। अगर हम तीन साइन, तीन साइकिल्स भी, सॉरी, 10 मिनट से लेकर तो 50 मिनट्स तक, 90 नहीं, मैं करेक्ट कर रहा हूं, हर 90 मिनट्स के बाद यानी डेढ़ घंटे बाद हमको 10 मिनट से लेकर तो 50 मिनट्स तक सपने पड़ते हैं। इतना लंबा समय। हम अगर 3 साइकिल सोते हैं तो हमको कम से कम यानी 30 मिनट से लेकर तो 150 मिनट तक, 150 मिनट यानी 2.5 घंटा हो गया, सपने पड़ते रहते हैं। अब इतने सपने हमको पड़ते हैं, ये अगर याद रहेंगे तो हमारा जीना दूभर हो जाएगा। अच्छी बात है हमको याद नहीं रहता है। सपने का समय, जैसे मैंने एक सवाल के जवाब में दिया था कि हमने हर क्षण पूरी समरसता से जीना चाहिए, पूरी एकाग्रता से जीना चाहिए। अब पूरी एकाग्रता से जीना चाहिए, ये जो बात मैंने कही थी वही बात सपनों में होती है। जब हम सपने में होते हैं तब वो सपना पूरी एकाग्रता से हम जीते हैं, तब हमें कोई भान नहीं होता है कि ये सपना झूठा है, ये सपना है। वो स्थिति हमको 100% सच लगती है। सच प्रति उसी यानी उसको सच मानकर हम जीते हैं। अब सपनों की सबसे बड़ी दिक्कत ऐसी है कि उसके सिंबल्स बड़े विचित्र होते हैं, उसमें लॉजिक नहीं होता है, बहुत इलॉजिकल सपने होते हैं। यानी कभी एक सुंदर चेहरा दिख रहा है, ये चेहरे का रूपांतरण कुत्ते में हो जाता है, कभी सांप में हो जाता है, गाय में हो जाता है। विचारों के श्रृंखला वही रहती है, लेकिन चित्र बदलते जाते हैं। चित्र का और विचारों के श्रृंखला का तादात्म्य नहीं होता है। ऐसे चित्र विचित्र बातें होते रहती है। साइकोलॉजी में सपनों पर बहुत अभ्यास हुआ, क्योंकि सभी धर्म सपनों का अर्थ निकालने में प्रयास करते आए, उसमें एक्सपर्टाइज प्राप्त करने की कोशिश करते आए। आपके कई धर्मों के लिटरेचर में ये देखने को मिलेगा कि सपनों के अर्थ निकालने के लिए वो अलग-अलग सिंबल्स के अर्थ निकालते आए हैं। लेकिन इसका मतलब क्या होता है?
ये आखिरी तक फाइनली तय नहीं कर पाए। ठीक है, धर्म नहीं तय कर पाए, साइकोलॉजी भी तय कर पाई क्या? पहले के जमाने में साइकोलॉजी में डिक्शनरीज प्रसिद्ध हुई कि ये सिंबल का मतलब ये होता है। आखिरी में साइकोलॉजी में ये निष्कर्ष पर आ गए कि सपनों के मतलब निकालने में कोई मतलब नहीं है, वो भाषा को समझने की कोशिश करने में कोई एक्यूरेसी प्राप्त करना संभव नहीं। ब्रॉडर सेंस में फ्रॉइड के नाम से काफी चीजें कही जाती है। सांप दिखने का मतलब क्या होता है, मूला दिखने का मतलब क्या होता है, सेक्स से उसको जोड़ा जाता है, ऑर्गन के साथ में उसको जोड़ा जाता है। तो ये ऐसा है, लेकिन वो सौ प्रतिशत उसी ढंग से होगा इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। तो इसलिए सपनों का मतलब निकाल, सपने क्यों पड़ते हैं इसके बारे में सर्वसाधारण ये मत जो है कि हमारे जीवन यापन में जो भी चीजें घटते रहती है तो कई बातें ऐसी होती है कि जिससे हमारा मन सेटिस्फाई नहीं होता है, तो सपनों में हम अपने आप को सेटिस्फाई कर लेते हैं। कई बातें ऐसी होती है कि हमारा मन दुखता है, वो भी फिर प्रकट होते रहता है सपनों में। इसलिए जिन दिनों में हम पर कोई आफत है, हम बहुत चिंताग्रस्त है, बहुत एंग्जाइटी प्रोन है, बहुत कुछ टेंशन में है, तो सपने उसी ढंग के हमको दिखते हैं। जिन दिनों में हम शायद थोड़ा बहुत खुश है, अंदर से खुश है, तो उस ढंग के सपने हमको दिखने पर शुरू हो जाते हैं। तो हमारी इच्छा, अतृप्त इच्छा भी और प्रबल इच्छा भी सपनों में बड़ा रोल प्ले करती है। इतना ही नहीं तो जो चीजें हमारे जीवन में आवश्यक है लेकिन वो पूरी नहीं हो रही है, तो वो सपनों में पूरी होती है। जैसे नेचर ने इंसान को बनाया तो उम्र में आने के बाद में सेक्स शुरू करने की भी आवश्यकता होती है, नेचर की वो आवश्यकता होती है। लेकिन हमने ऐसा समाज बनाया कि शादी के बिना तो सेक्स शुरू नहीं हो सकता है। अब लड़का पच्चीस साल तक तो शादी नहीं करेगा, लेकिन उसकी सेक्सुअल उम्र तो पंद्रह सोलह साल में बन जाती है। फिर क्या होगा? अगर वो कोई तरीका उपयोग में नहीं लाता होगा तो फिर वो सपनों में जो होना चाहिए वो हो जाता है, जिसको हम स्वप्न दोष कहते हैं, वेट ड्रीम्स कहते हैं। तो इस ढंग की भी बातें होती है। यानी हमारे शरीर की और मन की जो आवश्यकताएँ होती हैं वो भी हम सपनों में पूरी करते हैं। जो अतृप्त इच्छाएँ रहती है वो भी सपनों में पूरे करते हैं, जिसके कारण हम डिस्टर्ब होते, दुखी होते, उसका भी प्रकटीकरण सपनों में होते रहता है। ऐसा चित्र विचित्र सपनों में होते रहता है। जाने अनजाने में ये सपने साइकोथेरेपी का काम करते हैं।
और प्रॉब्लम्स बढ़ाने का भी काम कर सकते हैं। अगर बार बार बुरे सपने आते हैं तो इंसान और ज्यादा अस्वस्थ और ज्यादा अस्वस्थ बनते जाता है, तो प्रॉब्लम्स बढ़ाने का भी काम कर सकते हैं। हमें सपने कौन से याद आते हैं? नॉर्मल अगर हमारे साइकिल चल रहे हैं और नॉर्मल सपने आ रहे हैं तो हमें वो सपने, अगर सपनों के समय में हम उठते नहीं है तो हमें कभी सपने याद नहीं आते। हम कब उठते हैं? जब हमको उठाया जाता है या फिर हम उठते हैं, अलार्म लगा दिया। जैसे आजकल हमको अलार्म लगाकर उठना पड़ता है क्योंकि समय की पाबंदी होती है। तो जैसे ही अलार्म बज रहा है उस वक्त, उस समय अगर हम सपनों के समय में हैं, डेढ़ घंटे की नींद, उसके बाद में ten minutes to fifty minutes सपना, ये अगर सपनों के पीरियड में है तो नेचुरली हमको सपने दिखेंगे, याद आएंगे मैं क्या देख रहा था। अगर हम सपनों के पीरियड में नहीं है, केवल नींद के पीरियड में है, तब अलार्म बजा हम जाग जाते हैं तो फिर कुछ याद नहीं आएगा। इसका मतलब हमने रात भर सपने नहीं देखे, क्या देखे? लेकिन सपनों के समय में नहीं उठे। जब कोई भयप्रद सपना होता है, डरावना सपना होता है, तब हम उठते हैं, और तब हम उठते हैं तो तब हम बहुत डर जाते हैं, फिर हमको बहुत डर महसूस होता है, वो डरावना हमको लगता है। तो इसलिए डरावने सपनों के समय हम जाग जाते हैं। कभी-कभी बहुत सुंदर, जो हमको अंदर से लगता है कि ये सपना मुझे बहुत अच्छा लगा, हवा हवा सा जिसको कहते हैं, इच्छा होती है कि ऐसा सपना होना चाहिए, क्योंकि सपना देखते समय तो आपको पता नहीं होता ये सपना है, तब तो वो एक्चुअल आपके बारे में घट रहा है ऐसा आपको लगता है। उस समय भी हम कभी-कभी जाग जाते हैं, यानी आनंद देने वाले सपनों में भी हम कभी-कभी जागते हैं, लेकिन ज्यादातर हम डरावने सपनों के समय में जागते हैं। और जब हम जागते हैं तब अगर सपना हम देखते हैं तो हमको याद आता है। तो सिंपल नियम है, हमको रात को कई सपने पड़ते हैं, सैकड़ों सिंबल्स हर रात में हम देखते हैं, लेकिन सपनों के समय में अगर हम नहीं जागे हैं तो हमको सपने याद नहीं आते हैं। और किसी भी कारणवश अगर सपने के समय में हम जागते हैं तो हमको सपने याद आते हैं। ये सपनों के बारे में बहुत एक चमत्कारिक बात है। सपनों के बिना हमारी नींद भी अधूरी है और सपनों के बिना हमारा माइंड भी काम नहीं कर सकता है। तो सपने हमारे जीवन का अविभाज्य भाग है।